आज के इस वीडियो में हम लोग BCom Part-1 एग्ज़ाम के इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के चैप्टर टू, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के chapter two theory of demand के बहुत ही महत्वपूर्ण 40 या 50 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे। ठीक है, इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर को दोनों लैंग्वेजेस में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, है ना, अच्छे से लगभग कहा जा सकता है 70 या 80 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखे थे। और आज हम लोग इसी का इकोनॉमिक्स का ही दूसरा चैप्टर Theory of Demand के करीब 45 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे और फिर नेक्स्ट वीडियो में भी हम लोग 45 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे। दो वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर के Theory of Demand चैप्टर के सभी महत्वपूर्ण या सभी इंपॉर्टेंट जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनने वाले हैं ना, उन सभी को देख लेंगे। ज़्यादा सवाल होंगे तो एग्जाम में आने का चांस रहता है, ठीक है, जिस वजह से हम लोग 70-80 ऑब्जेक्टिव सवाल को देखेंगे चैप्टर 2 से, Theory of Demand से। ठीक है, तो पहला सवाल, मांग की लोच कितने प्रकार की होती है? ऑप्शन ए दो प्रकार की, ऑप्शन बी तीन प्रकार की, ऑप्शन सी चार प्रकार की या ऑप्शन डी पाँच प्रकार की। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी पाँच प्रकार की। दूसरा सवाल, मांग की लोच सम के बराबर होने पर वस्तु की मांग में मूल्य के अनुपात में अधिक परिवर्तन होगा या ऑप्शन बी मूल्य के अनुपात में परिवर्तन होगा या ऑप्शन सी मूल्य के अनुपात में कम परिवर्तन होगा या ऑप्शन डी कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मूल्य के अनुपात में परिवर्तन होगा। तीसरा सवाल, विलासिता की वस्तुओं की मांग होती है? ऑप्शन ए लोचदार, ऑप्शन बी बेलोचदार, ऑप्शन सी पूर्णतः बेलोचदार या ऑप्शन डी सापेक्षित लोचदार। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए लोचदार। चौथा सवाल, निम्नलिखित में किसकी मांग लोचदार होगी? ऑप्शन ए नमक, ऑप्शन बी तंबाकू, ऑप्शन सी चावल या ऑप्शन डी बिजली का पंखा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी बिजली का पंखा। पांचवा सवाल, निम्नलिखित में किस वस्तु की मांग बेलोच होती है? Option A radio, option B दवा, ऑप्शन सी टेलीविज़न या ऑप्शन डी आभूषण। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी दवा। छठा सवाल, जीवन की अनिवार्य वस्तु की मांग की लोच किस प्रकार की होती है? छठा सवाल क्या है? जीवन की अनिवार्य वस्तुओं की मांग की लोच किस प्रकार की होती है? ऑप्शन ए पूर्णतः लोचदार, ऑप्शन बी पूर्णतः बेलोचदार, ऑप्शन सी सापेक्षिक बेलोचदार या ऑप्शन डी सापेक्षित लोचदार। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी सापेक्षित बेलोचदार। सातवां सवाल, निम्नलिखित में किस श्रेणी की मांग बेलोचदार होती है? ऑप्शन ए नमक, ऑप्शन बी स्वर्ण आभूषण, ऑप्शन सी कृषक के लिए मोटर कार की मांग या ऑप्शन डी रेडियो की मांग। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए नमक।
आठवां सवाल, निम्नलिखित में किस प्रकार की वस्तु की मांग सामान्यतः बेलोचदार होती है? ऑप्शन ए विलासिता की वस्तुएं, ऑप्शन बी आरामदायक वस्तुएं, ऑप्शन सी अनिवार्य वस्तुएं या ऑप्शन डी विभिन्न उपयोग वाली वस्तुएं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी अनिवार्य वस्तुएं। नौवां सवाल, वस्तु के लिए बाजार संतुलन निर्धारित होता है। ऑप्शन ए वस्तु की बाजार मांग द्वारा, ऑप्शन बी वस्तु की बाजार पूर्ति द्वारा या ऑप्शन सी वस्तु की बाजार मांग और पूर्ति द्वारा या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी वस्तु की बाजार मांग और पूर्ति द्वारा। दसवां सवाल, मांग की लोच की सीमाएं कौन सी है? ऑप्शन ए एक से इन्फिनिटिव, ऑप्शन बी जीरो से infinitive, option C minus infinitive से प्लस इन्फिनिटिव या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी। ग्यारहवां सवाल, मांग की लोच एक गुणात्मक कथन है या ऑप्शन बी परिणात्मक कथन है, ऑप्शन सी गुणात्मक एवं परिणात्मक दोनों है या ऑप्शन डी न गुणात्मक है न परिणात्मक। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी परिणात्मक कथन है। मांग की लोच एक परिणात्मक कथन है। बारहवां सवाल, मांग की लोच ऑप्शन ए सभी परिस्थितियों में एक समान होती है, ऑप्शन बी वस्तु की प्रकृति, ऑप्शन बी वस्तु की प्रकृति के आधार पर बदलती है या ऑप्शन सी वस्तु की प्रकृति में प्रभावित नहीं होती है या ऑप्शन डी निम्नलिखित में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी वस्तु की प्रकृति के आधार पर बदलती है। तेरहवां सवाल, पूर्ण पूर्ण स्थापन्य वस्तुओं में मांग की आड़ी लोच अनंत होती है या ऑप्शन बी साधारण होती है या ऑप्शन सी बेलोच होती है या ऑप्शन डी पूर्ण बेलोच होती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए अनंत होती है। सवाल क्या था? पूर्ण स्थापन्य वस्तुओं में मांग की आड़ी लोच अनंत होती है। चौदहवां सवाल, यदि मांग की आय लोच इकाई से अधिक है तब वह वस्तु ऑप्शन ए आवश्यक वस्तु है या ऑप्शन बी विलासिता की वस्तुएं हैं या ऑप्शन सी निम्न वस्तु हैं या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी विलासिता की वस्तुएं हैं। ठीक है, तो ये सभी जो भी सवाल है ये सभी कहा जा सकता है आपके लिए टेस्ट है या रिवीजन है, है ना। ये डीपली कहा जा सकता है नहीं पढ़ाया जा रहा है, जस्ट आपको एक क्वेश्चंस है ना प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि आपका रिवाइज हो या एक टेस्ट जैसा हो, है ना। जो भी सवाल जो भी है सेलेक्टिव सवाल है, यहाँ से एग्जाम में अगर डायरेक्टली आप इसी को याद कर लेते हैं फिर भी आपके एग्जाम में सवाल इस चैप्टर से है ना पूरे हो जाएंगे।
ठीक है, लेकिन फिर भी आप बुक को हर हाल में स्टडी कीजिएगा, ठीक है। लेकिन कहा जा सकता है एग्जाम करीब है तो आप इससे भी हेल्प ले सकते हैं, हेल्पफुल ये ज़रूर होगा, ठीक है। चलिए, तो सवाल क्या था, चौदहवां सवाल क्या था, मांग की लोच की आय लोच इकाई से अधिक है तब वह वस्तु आवश्यक वस्तु है, विलासिता की वस्तुएं हैं, निम्न वस्तु हैं, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इस सवाल का सही जवाब क्या था, ऑप्शन बी विलासिता की वस्तुएं। पंद्रहवां सवाल, निम्न कोटि की वस्तुओं में आय लोच धनात्मक होती है, या ऑप्शन बी ऋणात्मक होती है, या ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी ऋणात्मक होती है। सोलहवां सवाल, दो निकट स्थापन्य वस्तुओं में मांग की प्रतिस्थापन्य लोच ऑप्शन ए इकाई से कम होगी, ऑप्शन बी इकाई से अधिक होगी, या ऑप्शन सी शून्य होगी, या ऑप्शन डी अनंत होगी। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन बी इकाई से अधिक होगी। ठीक है, एक ही मांग वक्र के भिन्न भिन्न बिंदुओं पर मांग की लोच। सवाल क्या है, एक ही मांग वक्र के भिन्न भिन्न बिंदुओं पर मांग की लोच स्थिर रहती है, ऑप्शन बी बदलती रहती है, ऑप्शन सी कुछ देर स्थिर फिर बदलती है, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है। अठारहवां सवाल, यदि दो वस्तुएं स्वतंत्र है तब उनके मध्य प्रतिस्थापन की मांग लोच ऑप्शन ए इकाई से अधिक होगी, या ऑप्शन बी इकाई से कम होगी, या ऑप्शन सी इकाई के बराबर होगी, या ऑप्शन डी शून्य होगी। क्या होगी, कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए, तो आप लोग इसका जवाब कमेंट कीजिए। सत्रहवां सवाल क्या था, ये भी सुन लीजिए। एक, एक ही मांग वक्र के भिन्न भिन्न बिंदुओं पर मांग की लोच स्थिर रहती है, बदलती रहती है, कुछ देर स्थिर फिर बदलती है, या इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब क्या था, क्या होगा, तो ऑप्शन बी होगा, बदलती रहती है, ठीक है। सत्रह का बी होगा। और अठारह का क्या जवाब होगा, जवाब बता ही देते हैं। तो अठारह का सही जवाब होगा ऑप्शन डी शून्य, ठीक है। तो ऑप्शन डी शून्य होगी। उन्नीसवां सवाल, अल्पकालीन उत्पादन फलन है, ऑप्शन ए परिवर्तनशील अनुपात का नियम, या ऑप्शन बी पैमाने का प्रतिफल, या ऑप्शन डी उपरोक्त दोनों, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए परिवर्तनशील अनुपात का नियम। बीसवां सवाल, जब वस्तु की मांग की लोच अनंत होती है तो एक फर्म के लिए निम्नलिखित समीकरण लागू होगा। Option A A R greater than M R, है ना, या option B M R greater than A R, या option C M R is equal to A R, या option D M R बराबर इज इक्वल टू ज़ीरो. तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी एम आर बराबर ए आर। इक्कीसवां सवाल, निम्नलिखित में से किस, निम्न में से या निम्नलिखित में से किस वस्तु के मूल्य वृद्धि से दूसरे वस्तु की मांग वक्र दाईं ओर खिसक जाएगी? ऑप्शन ए प्रतिस्थापना, या ऑप्शन बी पूरक, या ऑप्शन सी आवश्यक, या ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा प्रतिस्थापना। बाईसवां सवाल, एक ऋजुरेखी मांग वक्र जहां एक्स अक्ष से मिलता है वह मांग की लोच शून्य होगी, या ऑप्शन बी इकाई होगी, या ऑप्शन सी अनंत होगी, या ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए शून्य होगी। तेईसवां सवाल, मांग की लोच को कौन सा तत्व प्रभावित नहीं करता? ऑप्शन ए वस्तु की प्रकृति, ऑप्शन बी स्थापन्य वस्तु की उपलब्धता, ऑप्शन सी समय अवधि, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। चौबीसवां सवाल, समय मूल्य से अधिक मूल्य पर बाजार में अत्यधिक मांग होगी, या ऑप्शन बी अत्यधिक पूर्ति होगी, या ऑप्शन सी मांग पूर्ति के बराबर होगी, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ठीक है, सवाल क्या था? समय मूल्य से अधिक मूल्य पर बाजार में क्या होगी? तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी मांग पूर्ति के बराबर होगी। ठीक है, पच्चीसवां सवाल, उदासीन वक्र की ढाल होती है? ऑप्शन ए दाएं से बाएं, ऑप्शन बी बाएं से दाएं, या ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों, या ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी बाएं से दाएं। ठीक है, छब्बीसवां सवाल, यदि मांग वक्र P के पावर D बराबर चार सौ माइनस टू पी हो तो हो एवं पूर्ति वक्र Q power S बराबर सौ प्लस P हो तो संतुलन मूल्य एवं मांग होगी क्या? सौ सौ अनुपात दो सौ, ठीक है, या दो सौ अनुपात एक सौ, या एक डेढ़ सौ अनुपात एक सौ, या एक सौ अनुपात डेढ़ सौ। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी दो सौ अनुपात एक सौ। ठीक है, सत्ताईसवां सवाल, विलासिता वस्तु के मूल्य मांग की लोच होती है? ऑप्शन ए ई बराबर जीरो, या ऑप्शन बी ई बराबर इन्फिनिटिव, या ऑप्शन सी ई बराबर वन, या option D E greater than one. इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी ई बराबर वन। अट्ठाईसवां सवाल, मांग के नियम का संबंध है आय और मांग के बीच, या ऑप्शन बी मूल्य और मांग के बीच, या ऑप्शन सी मूल्य और आय के बीच, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी मूल्य और मांग के बीच। ठीक है, चलिए उनतीसवां सवाल क्या है, मांग में संकुचन तब होता है जब, मांग में संकुचन तब होता है जब क्या होता है? ऑप्शन ए कीमत बढ़ती है और मांग घटती है, या ऑप्शन बी कीमत बढ़ती है और मांग भी बढ़ती है, या ऑप्शन सी कीमत स्थिर रहती है और मांग घटती है, या ऑप्शन डी कीमत घटती है लेकिन मांग स्थिर रहती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए कीमत बढ़ती है और मांग घटती है।
तीसवा सवाल, निम्नलिखित में से कौन मांग की लोच मापने की एक विधि नहीं है? तीसरा सवाल क्या है? निम्नलिखित में से कौन मांग की लोच मापने की विधि नहीं है? ऑप्शन ए प्रतिशत विधि, ऑप्शन बी आय प्रणाली, ऑप्शन सी कुल व्यय प्रणाली या ऑप्शन डी बिंदु विधि। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी आय प्रणाली, ऑप्शन बी आय प्रणाली। इकतीसवां सवाल, निम्नलिखित में से कौन घटक मांग की लोच को प्रभावित करते हैं? ऑप्शन ए वस्तु की प्रकृति, ऑप्शन बी आय आय स्तर या ऑप्शन सी कीमत स्तर या ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। बत्तीसवां सवाल, मांग की लोच की नाप, मांग की लोच की माप निम्नलिखित में से किस विधि से की जाती है? ऑप्शन ए कुल व्यय रीति, ऑप्शन बी प्रतिशत या अनुपातिक रीति या ऑप्शन सी बिंदु रीति या ऑप्शन डी इनमें से सभी। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। तैंतीसवां सवाल, मांग की लोच का मान होता है? ऑप्शन ए धनात्मक, ऑप्शन बी ऋणात्मक, ऑप्शन सी शून्य या ऑप्शन डी कोई नहीं। इस सवाल का जवाब आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है। चलिए चौंतीसवां सवाल, मांग के लिए ऑप्शन ए साधन का होना आवश्यक है, ऑप्शन बी ऑप्शन बी प्रभावपूर्ण इच्छा का होना आवश्यक है या ऑप्शन सी प्रभावपूर्ण इच्छा तथा निश्चित कीमत व समय का होना आवश्यक है या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी प्रभावपूर्ण इच्छा तथा निश्चित कीमत व समय का होना आवश्यक है। पैंतीसवां सवाल, मांग तथा इच्छा दोनों एक ही चीज़ है या ऑप्शन बी अलग-अलग चीज़ें हैं या ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों में से एक भी नहीं या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी अलग-अलग चीज़ें हैं। छत्तीसवां सवाल, मांग के लिए ऑप्शन ए इच्छा की पूर्ति आवश्यक है, ऑप्शन बी इच्छा की पूर्ति आवश्यक नहीं है, ऑप्शन सी इच्छा का होना आवश्यक है या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी इच्छा की पूर्ति आवश्यक नहीं है। सत्रहवां सवाल, सैंतीसवां सवाल, ज्ञान व शिक्षा के प्रसार से ऑप्शन ए आवश्यकता में कमी होती है, ऑप्शन बी आवश्यकता में वृद्धि होती है या ऑप्शन सी आवश्यकता स्थिर रहती है या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी आवश्यकताओं में वृद्धि होती है। कौन सा सवाल था? ठीक है, ये तैंतीसवां सवाल, मांग की लोच का मान होता है धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए धनात्मक। ठीक है, चलिए तो आगे हम लोग देख लेते हैं ज्ञान व शिक्षा के प्रसार से क्या होता है, आवश्यक आवश्यकता में कमी होती है, आवश्यकता में वृद्धि होती है, आवश्यकता स्थिर रहती है या क्या होता है। इस सवाल का सही जवाब क्या था? ऑप्शन बी आवश्यकताओं में वृद्धि होती है। चलिए अड़तीसवां सवाल क्या है, सभी आवश्यकताएँ एक समान होती है या ऑप्शन बी पूरक होती है या ऑप्शन सी भिन्न भिन्न होती है या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सभी आवश्यकताएँ कैसी होती है? अलग अलग होती है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी भिन्न भिन्न होती है।
उनचालीसवां सवाल, किसी एक आवश्यकता की संतुष्टि नहीं की जा सकती है, की जा सकती है, या ऑप्शन सी दोनों में से कोई नहीं, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? की जा सकती है, ठीक है, तो ऑप्शन बी सही होगा। चालीसवां सवाल, मानवीय आवश्यकताएं हैं, सीमित हैं, असीमित हैं, या अगतिशील है, या इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का जवाब आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा, इसका जवाब कमेंट में ही देंगे, ठीक है। इकतालीसवां सवाल, मानव के नियम के अपवाद अनुसार मूल्य में वृद्धि होने पर मांग घटती है, बढ़ती है, स्थिर रहती है, या इनमें कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी बढ़ती है। बयालीसवां सवाल, आवश्यकता तथा मांग दोनों एक ही चीज़ है, अलग-अलग चीज़ें हैं, एक दूसरे के विरोधी चीज़ें हैं, या इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिएगा, कमेंट में ही इसका जवाब देंगे, ठीक है, कि आवश्यकता तथा मांग दोनों क्या है, एक ही चीज़ है या अलग है, ठीक है। ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन बी होगा, दोनों में से कोई एक है, ठीक है। आवश्यकता तथा मांग दोनों एक ही चीज़ है या अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है। चलिए तैंतालीसवां सवाल, आवश्यकता कहलाने के लिए कितने तत्व का होना आवश्यक है? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी फाइव या ऑप्शन डी सिक्स। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी तीन, थ्री। चौवालीसवां सवाल, वस्तु की कीमत तथा मांग के बीच का संबंध ऑप्शन ए विपरीत होता है, या ऑप्शन बी सहगामी होता है, या ऑप्शन सी दोनों में से कोई नहीं, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए विपरीत होता है, ठीक है। पैंतालीसवां सवाल, तेजी तथा मंदी काल से मांग का नियम प्रभावित होता है, अप्रभावित होता है, ए और बी दोनों या कोई नहीं। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन बी अप्रभावित रहता है। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो से या इसमें जो सवाल थे इन सभी सवालों से, ऑब्जेक्टिव सवालों से आपको फ़ायदा पहुंची होगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे, है ना, आगे करीब 45 या 50 और भी ऑब्जेक्टिव, अ, सवाल को देखेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, है ना। तो इसी तरह का कहा जा सकता है बोर्ड एग्जाम से जुड़े या कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़े सभी, अ, जो भी मेन मेन टॉपिक्स है, सभी टॉपिक्स पे वीडियो अपलोड की जाती है। इसको पढ़ने के लिए, है ना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल भी बजा दीजिएगा ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें आपको मिल जाए। And thank you so much for watching this video.